तो शादी तए हो गई वो एक राजकुमारी हैं बड़ा कारेक्रम आयोजित किया गया वहां का हर व्यक्ति छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा सभी लोगी कठे हुए भारत में ये परंपरा है कि दूलह अपने लोगों के साथ आता है आम तोर पर आप देखेंगे कि वो गोड़े पर सवार होकर आएगा और वो अपनी दूलत दिखाएंगे और दूलह के लोग अच्छे से तयार होकर दिखावा करते हैं कि वो दूलहन के पक्ष से कैसे बेहतर है पर शिव के सर पर जटाएं थी, बाल उल्जे हुए, सिर से पाव तक राक एक हाथी जिसे अभी-भी मारा गया है उसकी खाल पहने हुए जिससे खून टपक रहा था और वो पूरी तरह मधोश थे, बिलकुल मधोश और उनके सभी साथी, वो सभी टेड़े-मेड़े प्राणी थे वो मानाव रूप में नहीं थे और कोई भी उनके शोर को समझ नहीं पा रहा था वो ऐसी भाशा बोल रहे थे, जिससे कोई नहीं समझ पा रहा था और मीरा पार्वती की माने दूलहे की ओर देखा और उन्होंने फिर से कहा ओ मा, ओ नहीं और बेहोश हो गई तब पार्वती ने शिव से विंती की मेरी मा के लिए बहतर रूप धारण कीजे, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कैसे दिखते हैं बिल्कुल भी नहीं, मैं बस आपको इसी तरह चाती हूँ, पर मेरी मा के लिए थोड़ा सुन्दर रूप दिखाईए शिव ने कहा ठीक है, और एक बहुत सुन्दर रूप धारण किया, अच्छे कपडों वाला रूप, फिर जब वो आए, तो लोग बोले ये सुन्दर मूर्ती हैं, यानि आज तक का सबसे सुन्दर व्यक्ती, वो 9 फीट लंबे थे, कहते हैं कि जब वो खड़े थे, तो वो घोडे के सिर्थ तक कूँचे थे, ऐसा कई शास्त्रों में लिखाये, जब वो दक्षिन में आए, तो लोग बोले कि वो एक औसत महिला की उचाई से दो गुने लंबे हैं, आम तोर पर दक्षिन भारत की महिला हैं, काफी पहले दक्षिन भारती महिला हैं, आम तोर पर 5 फीट से कम होती थी, तो उन्होंने कहा कि वो एक औसत महिला से दो गुने लंबे हैं, ऐसा बताया गया, वहाँ लोगोंने कहा कि वो घोडे के सिर्थ तकूँचे हैं, तो लगभग 9 फूट लंबा व्यक्ति, सबसे खूपसूरत व्यक्ति, और सभी उनकी उपस्थिती में हैरान थे, फिर वो आकर बैठे, शादी होने वाली थी, जब भारत में विशेश रूप से इस तरह की शादियां होती हैं, तब दुलह और दुलहन के पूरवजों का नाम बड़े गर्व से लिया जाता है, क्यों उनके पूरवज कौन है, उनका खून कितना शुद है, वग ही कुछ कहा गया, फिर वो बोले, दुले के बारे में बताएं, शिव चुपचाब बैठे रहे, कुछ नहीं बोले, उनके कोई भी रिष्टेदार नहीं थे, जो कोई भाशा बोल सकते थे, उनके साथ मौजूद दूसरे प्राणी, अजीब आवाजे निकाल रहे थे, तब दूलहन के पिता बुरा मान गए, बिना पूरवजों के इस व्यक्ति से, मेरी बेटी कैसे शादी करेगी, कोई नहीं जानता कि ये कहां से आया है, इसके माता पिता कौन है, इसका वन्ष क्या है, मैं इसे अपनी बेटी कैसे दूँ, वो गुस्से में उठ खड़े हुए, तब एक रिशी थे, नारद, जिनके पास एक तारवाला यंत्र, एक तारा था, वो बस टैंग, टैंग, टैंग करते रहे, राजा को और भी गुस्सा आया, आप एक तारा क्यों बजा रहे हैं, नारद ने कहा, यही उनका वन्ष है, उनके पिता नहीं है, उनकी मा भी नहीं हैं, तो उनकी बुनियादी क्या है, टैंग, ध्वानी ही उनकी बुनियाद है, वो बस एक कमपन से पैदा हुए है, उनके ना तो माता पिता हैं, नहीं कोई वन्ष, तब राजा चिड़ गए, लेकिन शादी हो गई,